आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
राष्ट्रीय धनगर महासभा के बैनर तले पाल बघेल गडरिया समाज के अनुसूचित जाति के प्रमाण पत्र न बनने से नाराज धनगर समाज के लोगों ने मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन जिला मुख्यालय पर सौंपा। इस दौरान धनगर समाज के लोगों ने जमकर धरना प्रदर्शन और नारेबाजी भी की। सुनवाई न होने पर उग्र आंदोलन करने की बात भी कही।
धनगर समाज के प्रमाण पत्र जारी न होने के चलते धनगर समाज के लोगों में रोष जारी है। राष्ट्रीय धनगर महासभा के राष्ट्रीय अध्यक्ष के साथ धनगर समाज के लोगों ने जिला मुख्यालय पर पहुंचकर धरना प्रदर्शन किया। इस दौरान जमकर नारेबाजी भी की गई। समाज के लोगों का कहना है कि जल्द ही उनके प्रमाण पत्र जारी किए जाएं, नहीं तो वो उग्र आंदोलन करने को मजबूर होंगे।
आज हमने ये दिया था कि उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा अभी अभी 30 जुलाई 2020 को एक शासनादेश जारी किया गया है और उसमें आर्टिकल 341 को खोला गया है और आर्टिकल 341 में है कि जाति, उपजाति, मूलवंश, जनजातीय जनजातीय समुदाय भाग को अनुसूचित जाति में अनुसूचित किया गया है। जब सारी बातें तो हम कहते हैं धनगर गडरिया की उपजाति है, धनगर एससी में आती है और इसके बाद भी सर्टिफिकेट नहीं बना रही है।
आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा पाल बघेल गडरिया समाज को अनुसूचित जाति में कई शासनादेश के अनुरूप रखा गया है, जिसको लेकर इस समाज के अनुसूचित जाति के प्रमाण पत्र भी बने हैं। राष्ट्रीय धनगर महासभा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी धनगर इस मामले को लेकर जिला मुख्यालय पहुंचे और मुख्यमंत्री के नाम संबोधित ज्ञापन प्रशासनिक अधिकारियों को सौंपा।
अब हमारे समाज की एक बड़ी विडम्बना है, मैं आपसे समय लूँगा हल्का सा, मैं नहीं आता हूँ इस डिबेट पर। फिर मैं रात आपके चैनल पर देख रहा था, बघेल साहब की आपके चैनल पर थी और वो कह रहे थे कि आज मेरे यहाँ 400 लेके आए अपनी लोक समस्याएं। बघेल साहब अपने समाज की एक समस्या सुलझा नहीं रहे तो 400 फिर और झूठ बोलते हैं, सफ़ेद झूठ बोलते हैं। मेरी समझ में नहीं आ रहा कि 400 समस्याएं, ये समस्या उनको दिखाई नहीं दे रही, ये शासनादेश उनको दिखाई नहीं दे रहे।
राष्ट्रीय धनगर महासभा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी धनगर ने बताया कि शासन द्वारा अप्रैल 2020 में नया शासनादेश लागू किया गया है, जिसके तहत इस कैटेगरी में आने वाले समाज के लोगों के अनुसूचित जाति के प्रमाण पत्र जारी होने हैं, लेकिन जिला प्रशासन द्वारा अब तक समाज के प्रमाण पत्र बनाने की अनुमति नहीं दी है, जिसको लेकर धनगर समाज के लोगों में रोष जारी है।
मुझे तो लग रहा है एसपी सिंह बघेल जिलाधिकारी से कह के सर्टिफिकेट रुकवा रहे हैं, ऐसा मेरी सोच है, ऐसी समाज की सोच है। पूरे जिले में नहीं प्रदेश में चला गया कि एसपी सिंह बघेल आगरा के सांसद धनगर के प्रमाण पत्रों में बनने में बाधा उत्पन्न कर रहे हैं। अधिकारी से मेरी बात हुई, कल मैं डीएम से वार्ता करा दूंगा और सर्टिफिकेट आपके बनने चाहिए, शासनादेश है तो हम सर्टिफिकेट बनवाएंगे। ऐसा एडीएम सिटी महोदय ने ज्ञापन लिया और यही कहा उन्होंने।
जिला मुख्यालय पर विरोध प्रदर्शन के दौरान धनगर समाज ने आगरा के सांसद एसपी सिंह बघेल पर आरोप लगाते हुए कहा कि सांसद भी इस जाति से आते हैं और धनगर के अनुसूचित जाति के प्रमाण पत्र के आधार पर ही आगरा के सांसद बने हैं, लेकिन इसके बाद भी वो समाज की इस बड़ी समस्या के प्रति कोई ध्यान नहीं दे रहे। अगर शासन द्वारा धनगर समाज के अनुसूचित जाति के प्रमाण पत्र नहीं बनाए गए तो राष्ट्रीय धनगर सभा सड़कों पर उतरकर उग्र आंदोलन करेगी। सी न्यूज़ के लिए संदीप शर्मा की रिपोर्ट।